जय हिंद दोस्तों, मिशन इंस्टीट्यूट प्रयागराज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं संदीप यादव स्वागत करता हूँ। इस सेशन के साथ में जुड़िए और अपने पढ़ाई को और बेहतर कीजिए ताकि आने वाले सभी पेपर में आप बेहतर कर सको। पिछली क्लास में हमने यह डिस्कस किया था कि स्टेटमेंट अजम्पशन के जो क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चंस को डील करने के लिए हमारे पास क्या लॉजिक होना चाहिए। कुछ रूल के बारे में हमने डिस्कस किया था। साथ ही साथ हमने आपको दो बातें बताई थी। पहली बात तो यह डिस्कस की थी कि जब कभी हम इस क्वेश्चंस को साथ डील करेंगे तो हमारे माइंड में एक होना चाहिए कि जो भी अजम्पशन होते हैं वो हमेशा स्टेटमेंट के पहले आते हैं और स्टेटमेंट हमेशा अजम्पशन के बाद में आती है। यानी जो पूर्वधारणा होती है वह पहले होती है और कथन जो बोला जाता है वो पूर्वधारणा के बाद में बोला जाता है। तो हमने कहा था कोई भी अजम्पशन सही होगा यदि वह लॉजिकल हो और स्टेटमेंट का सपोर्ट करे। कोई भी ऐसा अजम्पशन जो स्टेटमेंट के सपोर्ट में न रहे उसे हमेशा हम गलत ही कंसीडर करेंगे, एक चीज ध्यान दीजिएगा। और दूसरा, हमेशा लॉजिकल होना चाहिए, जो आप सोच रहे हो उसकी सोच में कुछ लॉजिक होना चाहिए और स्टेटमेंट के ही आसपास में सोच होनी चाहिए। यानी जो कथन के बारे में बोला गया है, स्टेटमेंट भी, स्टेटमेंट में जिसके बारे में बात की गई है, अजम्पशन भी उसी से रिलेटेड होना चाहिए, किसी अदर से रिलेटेड नहीं होना चाहिए। तो कुछ नियम के अनुसार हमने जो बातें बताई थी उसमें पहली बात हमने बताई थी कि सलाह वाली, दूसरी हमने अपील की, चेतावनी की, विज्ञापन की, इस तरीके की बातें हमने रूल डिस्कस किया था। उसके बेस पर हमने कुछ एग्जाम्पल भी किए थे। आज उन्हीं सारे रूल के बेस पर हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और क्या तरीका होगा हमारे क्वेश्चन करने का उस पर हम डिस्कस करेंगे। भाई आपके सामने पहला क्वेश्चन आज का दिखाई दे रहा है, पाँच आपके ऑप्शन दिखाई दे गए हैं। पहली पूर्वधारणा सन्निहित है यानी इम्प्लिसिट है, दूसरी है तो बी ऑप्शन, दोनों है तो सी, इस तरीके के ऑप्शन है। ऑप्शन को बताने की हमें कोई जरूरत नहीं। हम आते हैं सीधे स्टेटमेंट को रीड करते हैं। स्टेटमेंट में क्या बोला गया है? स्टेटमेंट में बोला गया है कि एल्युमिनियम का प्रयोग करें पैकिंग के लिए, ये बहुउपयोगी धातु है, एक विज्ञापन। यानी एक कंपनी ने विज्ञापन यह दिया कि आप एल्युमिनियम का प्रयोग करें, यह पैकिंग के लिए एक बहुउपयोगी धातु है। अब इसके पीछे का अजम्पशन विज्ञापन देने के क्या रहा होगा, और आपके एक बात हमेशा पता होनी चाहिए, रूल में हमने लिखाया भी है, विज्ञापन जब कंपनी देती है तो उसके पीछे का अजम्पशन कंपनी का यह रहता है, या किसी भी व्यक्ति जब कोई विज्ञापन देता है तो उसके पीछे का अजम्पशन यह रहता है कि लोग उस विज्ञापन की तरफ ध्यान देंगे और लोग उसकी तरफ आकर्षित होंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो आप देखते हो बातें बोली जाती है कि बिमल गुटखा के बारे में दाने दाने में केसर का स्वाद, तो भैया विज्ञापन किया जा रहा है, यह इसलिए बताया जा रहा है कि लोग अगर इस विज्ञापन को देखेंगे तो उस गुटखे का यूज करेंगे और खाएँगे, जिससे उसकी सेलिंग बढ़ेगी। तो विज्ञापन हमेशा देने के पीछे का जो लॉजिक रहा है वो यह रहता है कि लोग उसकी तरफ आकर्षित होंगे और लोग उसकी बातों पे ध्यान देंगे। अब अजम्पशन में कहा जा रहा है एल्युमिनियम एकमात्र बहुत बहुउपयोगी धातु है, यह बात बिल्कुल अजम्पशन में गलत होती है, ये आप अजम्पशन नहीं कर सकते, मात्र एक यही बहुउपयोगी धातु है। तो पहला अजम्पशन तो बिल्कुल भाई इम्प्लिसिट नहीं करता है। अब हम आते हैं दूसरे अजम्पशन पर। दूसरा अजम्पशन कर रहा है कि कुछ कंपनियाँ धात्विक पैकिंग का प्रयोग करती है। बेटा अगर करती नहीं, अगर कंपनियाँ धात्विक पैकिंग का प्रयोग नहीं करती तो ये अब विज्ञापन पेपर में आपके नहीं आता। तो दूसरा जो अजम्पशन है वह हमारा इम्प्लिसिट करता है, तो केवल दूसरा हमारा सही होगा, पहला हमारा सही नहीं हो सकता है। आगे के क्वेश्चन में हम आते हैं। आगे के क्वेश्चन में कहा जाता है कि मरुस्थल एक स्थान, मरुस्थल में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए ऊँट अपरिहार्य है। पहला बोला गया मरुस्थल में ऊँट एकमात्र सबसे सस्ता साधन है, यह बात बिल्कुल गलत है। दूसरी बात बिल्कुल सही है कि मरुस्थल में ऊँटों की संख्या बहुत होती है, इसीलिए वह बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो दूसरी अजम्पशन हमारी क्या होने वाली है, इम्प्लिसिट होने वाली है। तीसरे क्वेश्चन पर आते हैं और तीसरा क्वेश्चन आप जरा पढ़िएगा और इसका आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। भाई कहा जा रहा है कि वर्तमान संचार पद्धति में सुधार की जरूरत है। आप किसी भी पद्धति में सुधार कब चाहते हो? जब उसमें कमियाँ होती हैं और आपके मन में यह रहता है कि अगर इसमें सुधार किया जाएगा तो कहीं ना कहीं चीजें बेहतर हो जाएँगी। आपसे मैं नॉर्मल चीजें पूछूँ, यदि आप पूछोगे कि शिक्षा विभाग में या शिक्षा नीति में हमें परिवर्तन की जरूरत है कि नहीं, तो आपका जवाब होगा सर परिवर्तन की जरूरत है। अगर यह बात आप बोलते हो कि शिक्षा नीति में परिवर्तन की जरूरत है, तो आपका अजम्पशन यह होता है कि कहीं ना कहीं इस नीति में गलतियाँ हैं या कमियाँ हैं, उसको बेहतर किया जा सकता है सुधार करके। दूसरी, कि आपके मन में अजम्पशन होता है अगर इस, इसकी नीति में परिवर्तन किया जाएगा तो चीजें बेहतर हो सकती हैं, तो यह पीछे का अजम्पशन होता है। तो पहला अजम्पशन कहा जाता है सुधार से स्थिति बदलती है। यह बात बिल्कुल सही है कि जब भी आप किसी चीज में सुधार करते हो तो आपकी स्थिति बेहतर होती है। अगर कोई नीति खराब है और उसमें हम सुधार करते हैं तो बेहतर होती है, अजम्पशन आपको पता ही है। दूसरा बोला गया वर्तमान संचार पद्धति पुरानी हो गई है। यह बात आप नहीं कह सकते हो संचार पुरानी है कि नहीं है, लेकिन आप ये बातें जरूर कह सकते हो कि स्थिति जरूर बदलती है सुधारने से। कई बार ऐसा होता है कि प्रॉपर चेंज किया था, बहुत पुरानी नहीं है, फिर भी उसमें पद्धति में चेंज करने की जरूरत होती है। तो पहला अजम्पशन हमारा इम्प्लिसिट करता है। दूसरे बारे में आना, जरा ध्यान देना, रामपुर में डाकघर खोलना बेकार है। रामपुर में डाकघर खोलना बेकार है। शायद स्क्रीन पे दिख नहीं रहा होगा, मैं साइड हट जाता हूँ, एक बार आप क्वेश्चन को भी रीड कर लीजिए ताकि आपको भी समझ में आ सके। भाई कहा जा रहा है कि रामपुर में डाकघर खोलना बेकार। आपने स्टेटमेंट किसी के सामने, आप खुद को रख के जरा एक बार सोचिए, अगर आप किसी से कहते हो कि रामपुर में डाकघर खोलना बेकार है तो इसके पीछे कुछ ना कुछ आपकी सोच रही होगी, तभी तो आपने यह स्टेटमेंट को रिपीट की बोला है कि रामपुर में डाकघर खोलना बेकार है। अब इसको बोलने के पीछे जो लॉजिक होगा, जो थिंकिंग होगी, वह दो ही होनी चाहिए। एक तो लॉजिकल होना चाहिए, किसके सपोर्ट में होना चाहिए। अच्छा, रामपुर के निवासियों को डाकघर की कोई आवश्यकता नहीं। अच्छा, एक चीज बताओ आप, यह लॉजिक है कहीं कि किसी को डाकघर की आवश्यकता नहीं? आवश्यकता तो हर किसी को होती है। यह बड़ा इलॉजिकल बातें हैं, यह कहीं सपोर्ट में नहीं कर रखा है। आप क्या, आप, हम आपसे कहते हैं कि मेरे इलाके में स्कूल खोलने की कोई जरूरत नहीं है, तो अगर मैं यह सोच के कहूँगा कि क्या यहाँ लोग पढ़ना नहीं चाहते, तो इलॉजिकल बातें हो गई। इसके पीछे और भी सारे रीजन हो सकते हैं जो हमने मना किया खोलने के लिए। तो पहला अजम्पशन तो भाई बिल्कुल गलत है। कह रहा है कि रामपुर के निवासी को डाकघर की कोई आवश्यकता ही नहीं है। भाई यह लॉजिकल नहीं है। आवश्यकता क्यों नहीं होती, किसको आवश्यकता नहीं होती, एक चीज बताइए। डाकघर खोलना, हॉस्पिटल खोलना, स्कूल खोलना, यह सभी की आवश्यकताएँ होती हैं। बैंक खुलना, तो यह नहीं कह सकता अजम्पशन हो सकता है कि आवश्यकता ही नहीं है, कुछ और होगा। बोला गया रामपुर में पर्याप्त संख्या में डाकघर है, यह अजम्पशन बिल्कुल क्या है मेरा भाई सही है। आपके माइंड में यह बातें होंगी कि डाकघर में पहले से ही बहुत सारे डाकघर है, सॉरी रामपुर में, तो अब रामपुर में खोलने से कोई फायदा नहीं कि रामपुर में डाकघर पर्याप्त मात्रा में है। तो दूसरा अजम्पशन हमारा भाई सही होने वाला है। अगले क्वेश्चन पर आइए और अगले क्वेश्चन को डिस्कस कीजिए भाई। यक्स कोचिंग कक्षाओं में भर्ती हो, हम आपकी सफलता की गारंटी देते हैं। भाई यक्स कोचिंग, ये कोचिंग कह रहा है कि मेरे कक्षाओं में भर्ती होजिए और मैं आपकी सफलता की गारंटी देता हूँ। ऐसी कोचिंग संस्थाएँ अच्छी तरीके से सुसज्जित होती हैं। बात बिल्कुल माइंड में लोगों के रहता है कि जब भी आप देखते हो बैनर लगाए जाते हैं कि आप हम आपकी सफलता की गारंटी देते हैं, तो यह चीजें लोगों को रखती है। अगर ऐसी गारंटी दे रहा है तो वहाँ क्लासेस बड़ी सुसज्जित तरीके से चलती होंगी। अजम्पशन ठीक है। कोचिंग कक्षाओं में जाने वाले छात्र सफलता की आस रखते हैं। अगर बेटा आस नहीं रखते तो फिर क्यों जाते, क्यों इस तरीके के ऐड आते हैं? भाई ऐड इसीलिए कराए जाते हैं ताकि लोग सफलता की आस रखते हैं, चाहते हैं मैं सफल हूं, और जब चाहते हैं मैं सफल हूं तो यही अजम्पशन हमारा सही है। लेकिन आप यह नहीं कभी कह सकते हो कि लोग चाहते ना सफल हो। आप अगर सफल होना चाहते हैं तो ही तो कोचिंग संस्थान चलती हैं। क्या कोई लड़का जो कोचिंग में पढ़ने आता है वो सफल नहीं होना चाहता? सफल होना चाहता है, इसीलिए वो अच्छी अच्छी कोचिंगों को ढूंढता है जहाँ से हमारी सफलता की राहें आसान हो जाएं। तो दूसरा भी अजम्पशन हमारा क्या है भाई सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा।
कह रहा है कि यदि इंजीनियर बनना आसान है तो मैं इंजीनियर बनना नहीं चाहता हूँ। ये किसी का स्टेटमेंट है कि यदि इंजीनियर बनना आसान है तो मैं इंजीनियर नहीं बनना चाहता हूँ। बोला गया कुछ व्यक्ति इंजीनियर बनना चाहते हैं, इसके बारे में क्या ही बोलोगे, कुछ कंफर्मेशन नहीं। कुछ व्यक्ति दुर्लभ चीजों को प्राप्त करना चाहते हैं, अजम्पशन बिल्कुल सही है कि कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो दुर्लभ चीजें जो बहुत कठिनाई से मिलती हैं उसको प्राप्त करना चाहते हैं, इसलिए जो आसानी से मिल जाती है उसकी चाह नहीं रख रखे हैं। अगले स्टेटमेंट की तरफ आते हैं। यह आयुर्वेदिक टॉनिक रक्त प्रभाव को सुधारता है तथा आपके चेहरे को निखारता है। भाई यह एक दवा के ऊपर लिखा गया, मान लो एक एड की तरह कह लो या स्लोगन कह लो, बोला गया है भाई यह आयुर्वेदिक टॉनिक रक्त के प्रभाव को सुधारता है और चेहरे को क्या करता है, निखारता है। पहले अगर अजम्पशन की हम बात करें तो अजम्पशन में कहा गया है कि लोग चेहरे को निखारना चाहते हैं। फिर वही बातें जो अभी इसके पहले हमने डिस्कस की थी, लोग सफल होना चाहते हैं इसलिए कोचिंग वाले इस तरीके के ऐड करते हैं। उसी तरीके से लोग अपने चेहरे को बेहतर टर्म से दिखाना चाहते हैं, निखारना चाहते हैं, इसीलिए भाई इस टॉनिक ने क्या लिखा गया है कि रक्त प्रभाव को सुधारता है और आपके चेहरे को निखारता है। अगर लोग चेहरे को निखारना नहीं चाहते हैं तो यह बातें कथन में नहीं बोली जाती। तो पहला अजम्पशन बिल्कुल भाई सही है, लोग चेहरे को निखारना जरूर चाहते हैं। इसीलिए आप देखते हो बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो ऐसे आती हैं, जैसे फेयर लवली क्रीम हुआ, हैंडसम फेयर हैंडसम क्रीम हुआ, ये सारे किस लिए भाई मार्केट में चल रहे हैं। अगर लोग नहीं चाहते हैं अपने चेहरे को सुधारना या अच्छे दिखना तो वो सारी चीजें बंद हो जाती कंपनियाँ। तो लोग चाहते हैं इसीलिए कंपनियाँ हैं और लोग चाहेंगे हमेशा भाई। रक्त प्रभाव की अनियमितता से चेहरे का निखार कम हो जाता है, यह अजम्पशन बिल्कुल ही सही है। तभी आपने बोला है कि आयुर्वेदिक टॉनिक रक्त प्रभाव को सुधारता है या और चेहरे को निखारता है, यानी रक्त प्रभाव सुधर जाएगा तो हमारा चेहरा निखर जाएगा। तो यकीनन अगर रक्त प्रभाव में अनियमितता से चेहरे का निखार कम होता है, यह बात बिल्कुल सही है। अगर रक्त प्रभाव में अनियमितता पाई जाएगी तो हमारे चेहरे का निखार कम होगा। तो दूसरा भी अजम्पशन हमारा क्या है, बिल्कुल भाई सही है। अगले स्टेटमेंट की तरफ आते हैं। अब इस अजम्पशन को जरा देखिएगा, स्टेटमेंट को रीड कीजिएगा। कह रहा है कि घाटा पूर्ति के लिए करों को बढ़ाया जाए, यानी अगर गवर्नमेंट सेक्टर में कहीं घाटा हुआ तो वो करों को बढ़ाना चाहती है। स्टेटमेंट है घाटा हुआ, यकीनन घाटा हुआ है तभी आपने बोला घाटा पूर्ति के लिए अब बढ़ाया जाए। दूसरा कह रहा है वर्तमान कर बहुत कम है बेटा, इस कर के बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है कि कम है कि अधिक है। कई बार होता है अधिक होने के बावजूद भी बढ़ाया जाता है, क्योंकि हमें घाटे की क्या करनी होती है भाई, पूर्ति करनी होती है। अगले अजम्पशन पर आते हैं भाई। चलती हुई रेलगाड़ी से झांकना या लटकना खतरनाक है। रेलगाड़ी के डिब्बे में एक सूचना, अब भाई याद करो जरा उस रूल को, सूचना क्यों दी जाती है? तो आपका जवाब होगा कि सर सूचना इसीलिए दी जाती है कि लोग सूचना को पढ़ेंगे और उसमें कही हुई बातों पर अमल करेंगे, और हमेशा सूचना उसी भाषा में दी जाती है जिस भाषा को लोग समझते हैं। यह इसके पीछे का अजम्पशन होना चाहिए आपके साथ में। तो चलती हुई रेलगाड़ी से झांकना और लटकना खतरनाक है, यह रेलगाड़ी के एक डिब्बे में लिखा गया था सूचना के तौर पर। तो सूचना जब भी आपको दी जाती है तो क्या सोच के अजम्पशन क्या होता है कि आप उस सूचना को पढ़ोगे और उस पर जो भी चीजें लिखी गई हैं उसका आप अपने जीवन में यूज करोगे। कई बार सूचनाएँ दी जाती हैं, भाई अपने सामान की सुरक्षा स्वयं कीजिए। आप देखते हो बोला जाता है माइक में अपनी एक सूचना है कि कोई व्यक्ति गायब हो गया है मेले में, इस व्यक्ति का नाम फला फला है, तो क्यों सूचना दी जाती है कि जब लोग इस बातों को सुनेंगे तो जो बच्चे के बारे में बताया जा रहा है, अगर उनका बच्चा होगा, उनके जानने वाला होगा, तो लोग आएँगे और उस बच्चे को लेकर जाएँगे। यह जंक्शन होता है। तो लोग प्रायः ऐसी सूचनाओं की ओर ध्यान देते हैं, यह बिल्कुल ही सही अजम्पशन है। अगर ध्यान नहीं देते तो सूचना नहीं दी जाती। और दूसरी बातें बोल जा रहा है कि RAILWAY प्राधिकरण का यह कर्तव्य है कि वह यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान रखे। ये भी बात अजम्पशन बिल्कुल भाई सही है। यह RAILWAY का ही कर्तव्य है कि आप RAILWAY के व्यक्तियों का क्या करें भाई, यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान रखें। RAILWAY का है भाई, जिस भी चीज में आप सफर करते हो वो उसकी कर्तव्य होता है कि आपको सही सलामत आपकी यात्रा कंप्लीट कराए और आपको अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचाए, और यह जिम्मेदारी होती है भाई। दूसरा भी अजम्पशन हमारा भाई बिल्कुल सही है, तो बोथ अजम्पशन इम्प्लिसिट होंगे भाई। अगले अजम्पशन पर देखना भाई, सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, यह वैधानिक चेतावनी है। एक चेतावनी, अब मैंने रूल भी लिखाया होगा आपको, रूल के अकॉर्डिंग चेतावनी क्यों दी जाती है, ताकि लोग उस चेतावनी को सुनेंगे तो दोबारा वह गलती नहीं करेंगे। यह पीछे का अजम्पशन होता है भाई चेतावनी देने के। सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। आप देखते होंगे जितने भी तंबाकू वाले चीजें हैं, सिगरेट हुआ, पान, बीड़ी, मसाला, उस पर लिखा जा रहता है तंबाकू का सेवन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इससे कैंसर होता है, एक चेतावनी। उसी तरीके से अल्कोहल पे लिखा रहता है, अल्कोहल का प्रयोग स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ठीक है, अल्कोहल का प्रयोग न करें, एक सूचना इस तरीके की दी जाती है। अब दी जाती है, लोग उसे मानते हैं कि नहीं मानते, लेकिन पीछे का जो अजम्पशन होता है यही होता है कि लोग उसको मानेंगे और लोग उसको पढ़ेंगे। पहला कह रहा सिगरेट नहीं पीने से स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। <laughs> यहाँ कथन में बोला गया सिगरेट पीने से स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, और अजम्पशन आप यह सोच रहे हो सिगरेट न पीने से स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। अब पीने से नहीं पीने से स्वास्थ्य में वृद्धि होती कि नहीं है, अजम्पशन तो भाई इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बिल्कुल गलत है। वास्तव में चेतावनी की कोई जरूरत नहीं है। बेटा अगर चेतावनी की जरूरत नहीं होती तो फिर आप ये चेतावनी क्यों देते? अगर आप एक कंपनी के मालिक हो जो तंबाकू बनाती है और बिक्री करती है तंबाकू की, तो आप तंबाकू के ऊपर यदि लिख रहे हो इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो आपको अजम्पशन में कहीं ना कहीं है कि इसकी जरूरत है तभी आप लिखे हो, अगर जरूरत नहीं होती तो आप क्यों लिखते? तो दूसरा अजम्पशन तो बिल्कुल अपोज कर रहा है, इसलिए भाई दोनों इम्प्लिसिट नहीं होंगे हमारे। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं और इसको जरा रीड कीजिएगा। यदि आप सुंदर हैं तो हम आपकी सुंदरता को ग्रहण करेंगे, यदि आप सुंदर नहीं हैं तो हम आपको खूबसूरत बनाएँगे। एक फोटो स्टूडियो का विज्ञापन। एक फोटो स्टूडियो ने विज्ञापन में कहा है यदि आप सुंदर हैं तो हम आपकी सुंदरता को ग्रहण कर लेंगे, यदि आप सुंदर दिखाई दे रहे हैं तो आपकी फोटो बिल्कुल ही सुंदर आएगी, और यदि आप सुंदर नहीं भी हैं तो हम आपको खूबसूरत बना देंगे। यह विज्ञापन है। इस कथन को पढ़ने से पता चलता है कि लोग खूबसूरत बनना चाहते हैं। क्यों? बात ये अजम्पशन में होनी चाहिए, लोग सुंदर बनना पसंद करते हैं, यह अजम्पशन बिल्कुल सही है। यदि मैं कहता हूं आप आइए हमारे यहाँ फोटो खिंचाइए, यदि आप सुंदर हैं तो सुंदर फोटो निकलेगी, अगर नहीं भी है तो मैं आपकी फोटो सुंदर बनाऊंगा। इसका मतलब मेरे माइंड में अजम्पशन है कि लोग सुंदर दिखना चाहते हैं, तो भाई पहला अजम्पशन बिल्कुल सही है। आदमी सुंदर ना हो फिर भी फोटो सुंदर हो सकता है, ये भी अजम्पशन बिल्कुल सही है। तभी हमने बोला है अगर है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी आपको मैं सुंदर बना सकता हूं। तो भाई दोनों ही आपके अजम्पशन क्या होने वाले हैं भाई, इम्प्लिसिट होने वाले हैं। अगले स्टेटमेंट पर आते हैं और एक बार इसे आप खुद कोशिश कीजिए लगाने की। चलो भाई स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों को बड़े बकायेदार को नए कर्ज देने का, भाई मना नहीं किया भाई, पूरा होना चाहिए, नए कर्ज देने को मना करने का निर्देश दिया है। यानी जो हमारे देश का सेंट्रल बैंक है जिसका नाम आरबीआई है, आरबीआई ने एक गाइडलाइंस जारी कर दी है सभी बैंकों के लिए कि अब जितने भी आपके यहाँ बकायादार हैं, बड़े बकायादार हैं, जिन्होंने लोन को लेकर रिटर्न लोन नहीं किया है, अब उनको दोबारा आप लोन नहीं दोगे। ये आरबीआई की गाइडलाइंस है। तो बैंक इसको फॉलो करेंगे। अगर कोई गाइडलाइंस जारी होती है तो इसका मतलब होता है लोग फॉलो करेंगे। आरबीआई ने अगर कोई रूल लागू कर रहा है तो बैंक को फॉलो करना ही अजम्पशन बिल्कुल होना चाहिए, रूल फॉलो करेंगे।
बैंक फिर भी बड़े बकायदारों को कर्ज दे सकता है, यह बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर आरबीआई ने गाइडलाइंस जारी कर दी कि बैंक लोन नहीं देना बकायदारों को, तो यकीन मानिए आपको लोन देना नहीं है, नहीं तो फिर वो गाइडलाइंस जारी नहीं करता। तो पहला अजम्पशन तो सपोर्ट में नहीं है भाई, इसलिए गलत है। दूसरा, बकायदार नया कर्ज प्राप्त करने के लिए पहले कर्ज का भुगतान कर सकते हैं, यह अजम्पशन बिल्कुल ही सही है। आपसे अक्सर यही होता है कि यदि आपने किसी से पैसे लिए हैं तो जब अगली बार पैसा लेने जाओगे तो वो आपको मना कर देगा, तो आपके मन में आएगा कि चलो पुराना हम चुका देते हैं ताकि हमें नया उधारी मिल सके। यह अजम्पशन है कि अगर दूसरी बार पैसा नहीं दे रहा है बैंक, तो आपको पहले वाला माइंड में होता है बैंक के, अगर हम देने से कर्ज मना कर देंगे तो हो सकता है वो जो पुराना कर्ज लिया है उसको क्या कर दे भाई, रिटर्न कर दे। तो बकायदार नया कर्ज प्राप्त करने के लिए पहले कर्ज का भुगतान कर सकते हैं, अजम्पशन बिल्कुल ही सही है। तभी आपने कहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक बड़े बकायदारों को कर्ज देने के लिए मना किया है, उसके पीछे का अजम्पशन यह है कि मना कर देंगे नए कर्ज देने से तो पुराने कर्ज की रिटर्निंग हो सकती है। अगले स्टेटमेंट पर आते हैं। क्या क्वेश्चन कह रहा है, आवाज अच्छी, टाइपिंग मिस्टेक है भाई। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। यदि आवाज के लिए अगला क्वेश्चन देखो, मुंबई के उपनगरी वासियों को अपने कार्यालय सही समय पर पहुँचने के लिए ट्रेन अत्यंत उपयोगी परिवहन का साधन है। भाई अत्यंत उपयोगी परिवहन का साधन है। पूर्वधारणा कहा जा रहा है कि ट्रेन ही मुंबई की उपनगरी में परिवहन का एकमात्र साधन है, या अजम्पशन बिल्कुल गलत है भाई। मुंबई में एक ही मात्र साधन नहीं है। कथन को रीड कीजिए तो कथन कह रहा है कि उपनगरी वासियों के अपने कार्यालय सही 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 समय पर पहुँचने के लिए ट्रेन अत्यंत उपयोगी है, एकमात्र नहीं है। नहीं कह रहा है कि मुंबई में कोई ट्रेन बसें हैं ही नहीं, सिर्फ ट्रेन ही चल रही है, कार बंद हो गई है, ऐसा तो आज नहीं बोला गया है। तो यह बात बिल्कुल अजम्पशन वाली गलत है। केवल ट्रेन ही समय पर चलती है, ये भी अजम्पशन बिल्कुल गलत है। केवल ट्रेन ही नहीं चलती है भाई, अजम उस पर स्टेटमेंट से नहीं पता चल रहा है, तो दोनों ही अजम्पशन हमारे क्या होने वाले हैं भाई, गलत होने वाले हैं। देखिए, कंप्यूटर की शिक्षा स्कूली स्तर से ही शुरू कर देनी चाहिए। आपने स्टेटमेंट दिया है कि जो कंप्यूटर की शिक्षा है उसे उस स्कूल स्तर से ही शुरुआत कर देना चाहिए, यानी स्कूल के ही टाइम पर हमें पढ़ाना शुरू करना चाहिए। बोला गया है कंप्यूटर सीखना आसान है, यह अजम्पशन सही है कि बिल गलत है? भाई बिल्कुल सही है। अगर आसान नहीं होता तो फिर आप यह नहीं कहते कि शुरुआत कर दो भाई पढ़ाना। आप खुद सोच के देखिए, यदि आप किसी से कहते हो कि इस बच्चे को अंग्रेजी पढ़ाओ, क्या माइंड में आपके ये चलेगा कि अंग्रेजी पढ़ाई नहीं जा सकती? आपके माइंड में होगा या अंग्रेजी सीख सकता है पढ़ाने पर, तभी तो आपने बोला है। तो कंप्यूटर की शिक्षा आसान है सीखना, इसीलिए आपने बोला है कि कंप्यूटर की शिक्षा स्कूली स्तर से ही शुरू करनी चाहिए। कंप्यूटर शिक्षा प्राप्त करने के लिए नौकरी आसानी से मिल जाती, नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी स्टेटमेंट में इसकी बातें कुछ भी नहीं है। और स्कूली शिक्षा का नौकरी से कोई लेना देना भाई नहीं होता है। ऐसा नहीं होता कि स्कूल में अगर कंप्यूटर पढ़ा दोगे तो नौकरी बड़ी आसानी से मिल जाएगी। अजम्पशन बिल्कुल भाई गलत। अगले स्टेटमेंट की तरफ भाई, यदि इस वर्ष, आजा भाई, यदि इस वर्ष 15 जून के पहले वर्षा नहीं हुई तो अधिकतर, अधिकतर का मतलब होता है अधिकांश की बात हो रही है, को कष्ट सहना पड़ेगा, अधिकतर किसानों को कष्ट सहना पड़ेगा। स्टेटमेंट में बोला गया है कि यदि इस वर्ष 15 जून तक अगर बारिश नहीं होती है तो जो भी भारतीय किसान है उसमें अधिकतर किसानों को कष्ट सहना पड़ेगा। तो भाई कष्ट क्यों सहेंगे? क्योंकि उनके पास सिंचाई का दूसरा साधन नहीं है भाई, तभी तो बारिश पर पूरी तरीके से डिपेंड है और बारिश नहीं होगी तो कष्ट होगा, क्योंकि उनकी सिंचाई के लिए साधन नहीं मिलेगा तो उनकी फसलें बर्बाद हो जाएँगी। पूर्वधारणा बोले जा रहे उचित समय पर वर्षा खेती के लिए आवश्यक है, इसीलिए 15 जून तक ही बोला गया है। ऐसा नहीं कहा गया है कि 25 अगस्त तक या 25 नवंबर तक बारिश नहीं होगी। डेट मेंशन है कि 15 जून तक बारिश नहीं हुई, इसका मतलब है कि वर्षा टाइम से हो, यह बहुत जरूरी है। यह अजम्पशन हमारा बिल्कुल क्या है भाई, सही है। अधिकतर किसान खेती के लिए सामान्यतः वर्षा पर निर्भर है, तभी यह अजम्पशन बिल्कुल सही है। आपके माइंड में आया है क्या आ सकता है भाई, यह लॉजिकल भी है कि अधिकतर जो किसान हैं सामान्यतः वर्षा पर निर्भर है, तभी आपने स्टेटमेंट में बोला अगर वर्षा नहीं हुई तो अधिकतर किसानों को कष्ट सहना पड़ेगा। दोनों ही अजम्पशन हमारे क्या होते हैं, इम्प्लिसिट होंगे। चलिए अगले स्टेटमेंट को रीड कीजिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए। वृक्ष, हमें वृक्ष के नीचे नहीं सोना चाहिए, वृक्ष के गिरने वाली पत्तियाँ हमारे कपड़े को खराब कर सकती हैं। यह अजम्पशन तो बिल्कुल इलॉजिकल है। वृक्ष रात में CO2 gas निकालता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। यह अजम्पशन हमारा क्या है भाई, सही है। अगले वाले पर आइए जरा, अगले पर पढ़िए। औद्योगिक विकास में असंतुलन का प्रभाव बड़ी संख्या में ऐसे साक्षर और निरक्षर लोगों पर पड़ता है जो आर्थिक दृष्टिकोण से कमजोर हैं। यानी जब औद्योगिक विकास में असंतुलन आता है तो उसका जो प्रभाव होता है, पढ़े लिखे हो चाहे नहीं पढ़े लिखे हो, उन दोनों पर पड़ता है जो आर्थिक रूप से यानी जो इकोनॉमिकली वीक है उन दोनों पर पड़ता है। अच्छा, अजम्पशन में कहा जा रहा है भारत में औद्योगिक विकास मुख्य रूप से राजनीतिक विचारक है। बेटा राजनीति का विचारक है स्टेटमेंट में, इस राजनीति की कहीं भी बातें आपको या किसी किस कहीं से इनडायरेक्टली डायरेक्टली रिलेट कर पा रहे हो क्या? नहीं, तो यह अजम्पशन बिल्कुल भाई गलत है।
जनजातियों पर औद्योगिक विकास का आवश्यक अवश्य ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब यहाँ बात हो रही है जनजातियों की, यहाँ जनजातियों की बात तो हो नहीं रही है, यहाँ भारत के सभी वर्गों की बात हो रही है जो एक तो साक्षर है और एक तो क्या है भाई निरक्षर है। दूसरा भी अजम्पशन हमारा इम्प्लिसिट नहीं होगा, तो ना तो पहला होगा और ना ही हमारा क्या होगा दूसरा होगा। चलो इसकी बात को देखते हैं कि जनसंख्या विस्फोट के कारण भारत में जीवन की गुणवत्ता में गिरावट आई है, यानी जनसंख्या यदि वृद्धि होगी तो उसकी गुणवत्ता में गिरावट देखी जा रही है। इसका मतलब है यह दोनों आपस में रिलेट है, यह अजम्पशन होना चाहिए दोनों आपस में क्या है भाई रिलेट है, तभी तो भाई बढ़ रही है तो वो गिर रही है, तो आपस में रिलेट तो है ही। जनसंख्या व जीवन गुणवत्ता में परस्पर संबंधित है, यह अजम्पशन बिल्कुल सही। जीवन की गुणवत्ता का भारत की जनसंख्या से कोई वास्ता ही नहीं, अगर वास्ता नहीं हो रहता तो फिर गुणवत्ता गिर क्यों रही है भाई? अजम्पशन बिल्कुल दूसरा गलत है, इम्प्लिसिट नहीं होगा। पहला ही मेरा क्या होने वाला है भाई, इम्प्लिसिट होने वाला है। अगले अजम्पशन पर आते हैं, स्टेटमेंट पर। उत्कृष्टता हेतु काम करने वाले शिक्षक पुरस्कार के पात्र हैं। सभी शिक्षक मेहनत से काम करते हैं, लेकिन इसमें सभी शिक्षकों की बात न होकर केवल उत्कृष्ट हेतु काम करने वाले शिक्षक ही प्राप्त उनकी बात हो रही है, तो केवल उत्कृष्ट कार्य करने के लिए ही पुरस्कार मिलता है। यह अजम्पशन आपका सही है, तभी आपने कहा कि जो उत्कृष्ट कार्य कर रहे हैं उनको क्या मिलना चाहिए भाई, पुरस्कार मिलना चाहिए। दूसरा ही अजम्पशन केवल मेरा भाई सही। सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, पहला गलत है तो रिपीट हुआ है, वास्तव में चेतावनी कोई जरूरत नहीं है, ना तो पहला ना तो दूसरा इम्प्लिसिट होगा। अगले अजम्पशन की तरफ आते हैं। बेंगलोर से दिल्ली तक की यात्रा हवाई जहाज द्वारा शीघ्र तय की जा सकती है। स्टेटमेंट में बोला गया है कि जो बेंगलोर से दिल्ली तक की हवाई यात्रा दूरी है उसे हम हवाई यात्रा से शीघ्र यानी जल्दी ही तय कर सकते हैं। बोला जा रहा है बेंगलोर और दिल्ली हवाई मार्ग से जुड़े हुए अजम्पशन बिल्कुल सही है। अगर आप किसी से कहते हो कि दोस्त तुम एक काम करो बस से चले जाओ अपने घर, तो क्या आप यह सोचोगे कि बस जाती ही नहीं? आप तो यह सोचोगे ना भाई कि बस जा रही है तभी तो बोल सकते हो। तो यकीनन यह बिल्कुल अजम्पशन सही है, बेंगलोर से दिल्ली तक हवाई मार्ग जुड़े हुए हैं तभी आपने कहा है कि शीघ्र तय की जा सकती है। बेंगलोर से दिल्ली तक परिवहन का अन्य साधन उपलब्ध नहीं, अजम्पशन बिल्कुल गलत है। साधन बहुत है लेकिन आप जल्दी जाना चाहते हो तो फ्लाइट से जा सकते हो। आ जाइए भाई, एक क्वेश्चन देखते हैं। स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि नशे के आदि व्यक्ति के उपचार हेतु तो पहला चरण यह होना चाहिए उन्हें टूटे हुए साधनों को पुनर्स्थापित किया जाए, जिससे चिकित्सक भी नशेड़ियों पर निरंतर व्यक्तिगत निगरानी रखी जा सके। चिकित्सक नशेड़ी भी जल्दी ठीक होते हैं यदि उनके प्रति व्यक्तिगत रुचि दिखाई जाती है। अजम्पशन सही है।
अगर चिकित्सक दिन, इन्हें बोला जा रहा है चिकित्सक दिन नशेड़ी भी जल्दी ठीक होते हैं यदि उनके प्रति व्यक्तिगत रुचि दिखाई जाए, अजम्पशन सही है। बुरी लत और तनावपूर्ण संबंध के बीच घनिष्ठ संबंध है, यकीनन संबंध है तो ही आप बोल रहे हो कि अगर संबंध नहीं होता बुरी लत का तनावपूर्ण जिंदगी से तो इस तरीके के हालात नहीं होते। कुछ और क्वेश्चन देखते हैं जो हम कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन हमने कल छोड़ दिए थे ताकि आप आओगे दोबारा तो उसको रिपीट कर सकते हैं। कहाँ तक किए थे भाई? चलिए एक क्वेश्चन ये देखिएगा। स्टेटमेंट है कि बैंक अशोक ने बेंगलोर के लिए शाम छह बजे प्रस्थान करने वाली किसी उड़ान से जाने के लिए शाम चार बजे ही कार्यालय से जाने का निश्चय किया। यदि यानी अशोक है जिसे बेंगलोर जाना था, वह छह बजे प्रस्थान करने वाली किसी फ्लाइट से जाना था उसे, लेकिन उसने चार बजे ही निर्णय ले लिया कि हम कार्यालय से निकल जाएँगे, बेंगलोर के लिए उड़ान में विलंब हो सकता है। यह जंक्शन भाई बिल्कुल गलत है, विलंब होने की बात ही नहीं हुई है, वह शायद छह बजे से पहले हवाई अड्डे पहुँच सकता है। यह जंक्शन भाई बिल्कुल सही है, तभी उसने पहले गया था। उसे हवाई अड्डे जाने के लिए कोई वाहन खोजने के लिए पर्याप्त समय मिल सकता है, ये भी अजम्पशन हमारा क्या है भाई बिल्कुल सही है। आप खुद सोच के देखिए, अगर आपको कहीं जाना था और छः बजे की फ्लाइट थी आपकी और आप चार बजे ही निकल जाते हो, तो इसलिए निकल जाते हो कि हम टाइम से वहाँ पर पहुँच सकते हैं, और अगर हमें रास्ते में साधन की ज़रूरत पड़ेगी तो अगर टाइम से निकलेंगे तो थोड़ा बहुत लेट होगा तो साधन मिलते रहेंगे। तो केवल दूसरा और तीसरा अजम्पशन हमारा क्या है भाई इम्प्लिसिट होगा, तो सी ऑप्शन हमारा क्या होने वाला भाई सही। इसको देखिए, बोला गया है प्रधानाचार्य ने स्कूल स्टाफ को सूचित किया है कि हमें ज्यादा अध्यापक नियुक्त करने की आवश्यकता है। यानी प्रिंसिपल ने कहा है कि हमें स्कूल में और भी अधिक शिक्षक नियुक्त करने की आवश्यकता है। अध्यापक उपलब्ध हैं, यकीनन उपलब्ध हैं, तभी आप कह रहे हो कि शिक्षक की आवश्यकता है, और आपको पता है अगर नियुक्त करना चाहेंगे तो उपलब्ध हैं तो हमें आसानी से मिल जाएँगे। दूसरा क्या, वर्तमान अध्यापक अच्छे नहीं, अजम्पशन बिल्कुल गलत है, और भी बच्चे हो सकते हैं जिनके लिए टीचर पढ़ाने की कमी हो रही हो, मार्केट में अवेलेबल है, इसीलिए आपने वो स्टेटमेंट को रिपीट किया भाई। चलिए आज के लिए हमारी इतनी ही क्लास, अगली क्लास में हम नए तरीके से मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ में। आप अपना ख्याल रखिए और बेहतर ढंग से पढ़ते रहिए। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।